किसान वीरों, जब हमारी धान की बालियाँ निकलने की अवस्था होती है तो इस समय तक मौसम अनुकूल होने के कारण और फसल की अधिक बड़वार हो जाने के कारण फसल के निचले हिस्से में बहुत ज़्यादा नमी या हवा ना लगने के कारण फसल में कई प्रकार के रस चूसक कीटों का प्रकोप होने का खतरा बना रहता है, जैसे कि भूरा तेला या हरा तेला या सफ़ेद तेला। इन सब की रोकथाम करना बहुत ही जरूरी होता है। और अगर बालें निकलने की अवस्था में हॉपर का प्रकोप हो जाए तो फसल को नुकसान होने के चांस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि ये कीट फसल की निचली सतह से Attack करता है या रस चूसता है। और अगर ये कीट हमारी फसल में बहुत ज्यादा मात्रा में आ जाता है तो फिर इस कीट का कंट्रोल करना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि ये कीट जहाँ पर Attack करता है तो वहाँ पर कोई भी दवा इतनी आसानी से नहीं पहुँचती है। इसलिए हमें इस कीट के प्रकोप से पहले ही इसको कंट्रोल करने के लिए Dinotefuran और पाइमेट्रोजाइन नामक सॉल्ट, जैसे कि Pi Company का न्यूली लॉन्च दवा जो कि Distruptor नाम से आता है, तो इस दवा का BPH लगने से पहले ही Preventive में छिड़काव कर देना चाहिए, जिससे कि ये दवा Contact & Systemic Actio के द्वारा पौधों के अंदर समा जाती है। इससे या तो फसल में हॉपर आएगा ही नहीं, और अगर गलती से आ भी गया तो वह खत्म हो जाएगा। और इसके अलावा अगर हॉपर का Attack बहुत अधिक मात्रा में हो जाता है तो हमारी फसल जगह जगह पीली या सूखी हुई दिखाई देती है, और तब हम इस दवा का छिड़काव करते हैं तो ये पूरी तरह से पौधों में सिस्टमिक एक्शन के कारण ये समा नहीं पाती है। तो फिर इस कंडीशन पे BPH का कंट्रोल करना थोड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि अगर हॉपर का Attack बहुत ज्यादा हो जाता है तो हमारी फसल सूखने के कगार पर पहुँच जाती है। तो फिर ये दवा पीली पत्तियों के द्वारा पूरे पौधों में अच्छे से समा नहीं पाती है। और इसका मतलब ये है कि सूखे पौधों में जाइलम और फाइलम के माध्यम से नीचे या ऊपर नहीं जा पाती है, और फिर ये दवा ओनली कॉन्टैक्ट बेसिस पे काम करेगी। और इसलिए इस दवा का प्रयोग कीट आने से पहले, मतलब Preventive में ही इस दवा का प्रयोग करते रहना चाहिए, जिससे आपको इस दवा का पूरा रिजल्ट मिलता रहे। और ध्यान ये भी रहे कि इस दवा का असर 20 से 22 दिन तक रहता है, और अगर दवा डालने के बाद हमारी फसल पकने में 35 से 40 दिन का टाइम लेती है तो दवा डालने के 20 से 22 दिन बाद एक बार और स्प्रे करने की जरूरत पड़ सकती है। मगर pi disruptor के बारे में और जानने के लिए जो किसान वीर हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप भी हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको हर एक फसल के बारे में सही टाइम पे सही जानकारी मिलती रहे। तो चलिए जान लेते हैं कि धान की फसल में Distruptor के मोड ऑफ एक्शन के बारे में। तो किसान वीरों, Pi Company का Distruptor ये एक broad spectrum contact and systemic mode of action वाला इंसेक्टिसाइड है। मतलब कि इसकी स्प्रे करते समय जो कीट इसके कॉन्टैक्ट में आते ही ये तुरंत खत्म कर देता है, और सिस्टमिक एक्शन के कारण ये तेजी से हरी पत्तियों के द्वारा पूरे पौधों में फैल जाता है और पौधों को जहरीला बना देता है, जिससे कि लगे हुए कीट फसल को नुकसान करना बंद कर देते हैं और कुछ ही घंटों में ये मरना शुरू हो जाते हैं। और इसमें जो टेक्निकल आते हैं वो है Dinotefuran 15% प्लस पाइमेट्रोजाइन 45%। मतलब आप ऐसे समझ सकते हैं कि एक तो है ये Pi ओशन वाला टेक्निकल और दूसरा है सिजेंटा कंपनी का चेस वाला टेक्निकल।
और ये डब्ल्यू जी फॉर्मुलेशन में आता है। और इसके अलावा disruptor में ट्रांसलेमिनर एक्शन होने के कारण ये पत्तियों के ऊपर किया गया स्प्रे पत्तियों की निचली सतह में चला जाता है, जिससे कि पत्तियों के नीचे छिपे टारगेट कीटों को भी मार देता है। और बात करते हैं कि disruptor ये कौन कौन से कीटों का कंट्रोल करता है, तो इसमें एक्सपी टेक्नोलॉजी होने के कारण ये धान की फसल में brown plant hopper, white back plant hopper, green leaf hopper और राइस ईयर बग को भी बहुत ही बड़े तरीके से कंट्रोल करता है। और कपास, आम, मिर्च, टमाटर, बैगन आदि फसलों में aphids, jassids, thrips, white fly और सभी प्रकार के चूसने वाले कीटों को भी कंट्रोल करता है। और बात कर लेते हैं इसकी सही मात्रा के बारे में, तो इसका ये जो 133.2 ग्राम का पैकेट है ये एक एकड़ के हिसाब से बनाया है, तो ये इसकी एक एकड़ की डोज है। और स्प्रे में कम से कम 200 लीटर प्रति एकड़ पानी का ही प्रयोग करना है, मतलब कि खेत को बढ़िया तरीके से धो देना है, मगर ध्यान ये रहे कि डायरेक्ट बालियों पर स्प्रे ना जाए, केवल फॉगिंग की तरह ही स्प्रे करना है। और इसके अलावा बात कर लेते हैं इसके रिजल्ट टाइम के बारे में, तो कंपनी का क्लेम है कि इसके रिजल्ट 20 से 25 दिन तक रहता है, बाकी डिपेंड करता है कि दोबारा स्प्रे करने की जरूरत पड़े या ना पड़े। और इसके अलावा disruptor के रेन फास्टनेस की बात करें तो इसकी स्प्रे करने के कम से कम 2 घंटे तक बारिश नहीं आनी चाहिए। तो किसान भाइयों, यही सब कुछ था कि धान की फसल में ब्राउन प्लांट हॉपर के लिए पीआई कंपनी का disruptor कीटनाशक के बारे में। धन्यवाद।